देखिए, वो SHIVLING कह रहे हैं, आकृति उसकी देखने में SHIVLING जैसी प्रतीत हो रही है और हम लोगों की जो जानकारी है वो जानकारी के अनुसार वह FABBARA था, जो हम लोगों ने देखा उसको बचपन से देखा है, पिछले पचास साल से देख रहे हैं उसको।
नमस्कार, मैं ब्रजमोहन और आप देख रहे हैं JANHit AWaz. ज्ञानवापी Masjid विवाद को लेकर हिंदू और मुस्लिम दोनों पक्ष अपने अपने तरीके से यह साबित करने में लगे हैं कि ज्ञानवापी Masjid में स्थित पत्थर SHIVLING है या FABBARA. हालांकि यह मामला अब अदालत में है और अदालत का फैसला आने के बाद ही इसका अनुमान लगाया जा सकता है कि मंदिर में उपस्थित जो पत्थर है वो SHIVLING है या FABBARA. वाराणसी जिला जज की अदालत मंगलवार को फैसला सुनाएगी। अदालत का फैसला आने से पहले ही काशी करवत मंदिर के महंत पंडित गणेश शंकर उपाध्याय ने अपने बयान से सबको चौंका दिया है। जी हां साथियों, इन महंत ने दावा किया है कि ज्ञानवापी Masjid में उपस्थित पत्थर FABBARA ही है और हमने उस फव्वारे को बचपन से देखा है। हालांकि हमने फव्वारे को चलते हुए नहीं देखा है, लेकिन ये बात साफ है कि ज्ञानवापी Masjid में उपस्थित पत्थर FABBARA ही है। फव्वारे होने की बात महंत ने आज तक को दिए एक इंटरव्यू में कही है। महंत ने कहा है कि आकृति उसकी देखने में SHIVLING जैसी प्रतीत होती रही है। हम लोगों को जो जानकारी है वह जानकारी के अनुसार वह FABBARA था जो हम लोगों ने देखा है, उसको बचपन से देखा है। पिछले पचास साल से हम देख रहे हैं उसको। हम लोगों का जाना भी होता था वहाँ, बहुत बार सैकड़ों बार गए मस्जिद में और घंटों घंटों वहाँ समय भी व्यतीत किया। वहाँ जो मौलवी होते थे, जो सेवादार होते थे, वहाँ के लोगों से बात भी होती थी। तो साथियों, ये था काशी विश्वनाथ के महंत का एक बयान। तो उन्होंने किस तरह से दावा किया है कि मंदिर में उपस्थित पत्थर की आकृति FABBARA ही है। हालांकि इसमें सच्चाई क्या है ये तो अदालत का फैसला आने के बाद ही पता चलेगा। ज्ञानवापी परिसर विवाद में सुप्रीम Court के आदेश पर जिला जज डॉक्टर अजय कृष्ण की अदालत में तकरीबन 45 मिनट तक दोनों पक्षों की बहस और दलीलें सुनने के बाद सोमवार को फैसला सुरक्षित रख लिया है। ज्ञानवापी मामले से जुड़े किस याचिका पर पहले सुनवाई होनी है, जो आकृति दिखाई दे रही है वो FABBARA है या SHIVLING, ये देखना भी बाकी है। और आशा करते हैं कि आने वाले अगले कुछ दिनों में फैसला साफ हो जाएगा कि वो जिस चीज़ पर विवाद हो रहा है, जिस वस्तु पर विवाद हो रहा है, वो FABBARA है या SHIVLING. आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप देखते रहिए JANHit AWAZ। नमस्कार।